नमस्कार मित्रों, PSSM BLESSINGS परिवार वडोदरा से मैं मिशा गुप्ता, डेना मरियम जी की पुस्तक Rukmani Aur Kaalchakra Ka Pher के ऑडियो छियासी में आपका स्वागत करती हूँ। अभी तक हमने सुना कि श्री कृष्ण और माता की उपस्थिति में ईशान और काशनी का विवाह संपन्न होता है और काशनी सुजाता से उपहार स्वरूप एक नृत्य प्रदर्शन करने को कहती है। आइए अब सुजाता द्वारा कहानी आगे सुनते हैं। मैंने चारों ओर देखा, सभी बैठे हुए और चुप थे। सभी के नेत्र मेरे और काशनी की ओर थे। पानी की धारा भी रुक गई थी। गर्म रात्रि की वायु में एक भी ध्वनि नहीं थी। अभी भी लग रहा था कि मैं एक स्वप्न में हूँ। मैंने एक धीमी हँसी छोड़ी और एक स्वर में पूछा, जिसे मैं कठिनाई से पहचान रही थी, मैं क्या प्रदर्शन करूँ? आप एक बार नृत्य में दुर्गा के भाग के लिए प्रसिद्ध थीं, काशनी ने कहा। मैं मुस्कुराई, सोचते हुए कि यह वह नृत्य नहीं है जो मैं तुम्हारे विवाह के लिए करूँगी। कुछ क्षणों के लिए मैंने कुछ नहीं कहा और फिर एक सूक्ष्म उपस्थिति मेरे सामने आई और एक जानी पहचानी दृष्टि के साथ मैंने पचास से अधिक लोगों से जो इकट्ठा हुए थे कहा, यह लगभग रामनवमी है और इसलिए मैं एक ऐसा नृत्य करूँगी जिसे मेरी माँ और उनके साथी नर्तक मोहित ने कई वर्ष पूर्व बनाया था। यह एक प्रेम नृत्य है जो पंचवटी में अंतिम रात्रि का वर्णन करता है, वह रात जिसके अगले दिन सीता माता को लंका ले जाया जाता है। वह और श्री राम दोनों जानते हैं कि आगे उनकी क्या प्रतीक्षा कर रहा है और इस अंतिम रात्रि में वे एक दूसरे के प्रति अपने प्रेम को व्यक्त करते हैं। जब मैं युवा थी तो मैंने अपनी माँ को इस भाग का प्रदर्शन करते हुए कई बार देखा और मैंने सभी गतियों का स्मरण कर लिया। यह मेरी माँ का सर्वाधिक प्रिय नृत्य था और इसलिए मैं इसे आप दोनों के लिए आपकी दादी के उपहार के रूप में प्रस्तुत कर रही हूँ। मेरी माँ और उनके नर्तक साथी के हमारे समुदाय को छोड़ने के पश्चात एक और नर्तक, उनकी एक मित्र ने मुझे भाग में निपुणता प्राप्त करने में सहायता की। ईशान के पिता उद्धव और मैं कई बार अर्धरात्रि में समुद्र के किनारे जाकर इस नृत्य को साथ में करते थे। जब हम लहरों के आने और जाने के ताल में नृत्य करते थे तो हमें लगता था कि हम सीता माता और श्री राम द्वारा व्यक्त किए गए प्रेम की छायाएँ हैं। और अब मैं ईशान और काशनी के लिए इस नृत्य को प्रस्तुत करती हूँ।
श्री कृष्ण और माता की ओर मुड़कर मैंने हाथ जोड़कर नमस्कार किया और आगे जोड़ा। और श्री कृष्ण और माता के लिए जो मेरे जीवन के स्रोत हैं। ईशान की ओर मुड़कर मैंने एक शांत स्वर में पूछा, लेकिन मुझे नहीं पता, ईशान, कि क्या तुम यह भाग जानते हो या क्या रेवती इसके संगीत को जानती होगी? मेरी वाणी धीरे धीरे बंद हो गई। मैंने इस पर कई बार नृत्य किया है और इंद्रप्रस्थ के संगीतज्ञ भी यहाँ हैं, ईशान ने उत्तर दिया। वे इसे अच्छी तरह से जानते हैं। मैंने उस ओर देखा जहाँ संगीतज्ञों का एक समूह अपने वाद्य यंत्रों के साथ बैठा था। फिर मेरे मन में यह विचार आया, मैंने इस भाग पर इतने समय से नृत्य नहीं किया है। मुझे नहीं पता कि यह मुझे स्मरण है या नहीं। तुरंत ही मैंने माता का उत्तर मन में सुना, मैं तुम्हें स्मरण कराऊँगी। उन पर भरोसा करते हुए मैंने स्वयं को उन समयों में खींच लिया जब उद्धव और मैं समुद्र के किनारे एक साथ नृत्य करते थे। संगीत शुरू हुआ। ईशान और मैं अब एक दूसरे से थोड़ी दूरी पर खड़े थे। धीरे धीरे हाथ और पैर की गतिविधियों के आदान प्रदान के माध्यम से हम एक दूसरे की ओर बढ़े। ढोलक और वीणा की झनकार एक साथ समन्वय में चल रही थी। वाद्य यंत्रों से ऊपर उठकर रेवती की मर्म स्पर्शी प्रेम पुकार सुनाई दे रही थी। उसके तड़पते हुए स्वर भावनाओं के मापदंड में बुने हुए आ रहे थे। हमारे पैर धरती को थापने लगे, मानो पृथ्वी को ही हमारे नृत्य में खींच लें, जबकि हमारे हाथ उन आकृतियों में उठ गए जो ऊपर एक तारामंडल को प्रतिबिंबित करते थे। मैंने अपनी माँ के शब्द सुने जो उन्होंने बहुत समय पहले कहे थे। अपनी भुजाओं और हाथों की गतिविधियों को तारों के साथ मिलान करो, उन्हें प्राप्त करने का प्रयास करो, उनसे जुड़ो। हम नर्तक केवल सार्वभौमिक गतिविधियों का दर्पण हैं। यह समस्त दिव्यता से प्रवाहित होने वाला प्रेम है जो हमारे देह से बहता है और हमारे द्वारा आसपास की दुनिया में जाता है। अपने पैरों को पृथ्वी में जोड़ो और ऊपर की दुनिया को नीचे की दुनिया से जोड़ो। जैसे ही मैंने उसके शब्द सुने, पहली बार मैंने उन्हें सचमुच आत्मसात किया और अनुभव किया कि मैं एक प्रदर्शन का भाग हूँ जो एक बहुत बड़े मापदंड पर खुल रहा है। विशाल स्वर्ग में, साथ ही पत्तियों के हिलने और लहरों के उठने में भी। यह सब एक सार्वभौमिक आनंद की अभिव्यक्ति थी।
ईशान और मैं अब पूरी तरह से समन्वय में चल रहे थे। मेरे हाथों का जो आकार था, वह उसके द्वारा मिलाया गया था, जैसे कि मेरे उठाए गए पैर की मुद्रा थी। कई बार पास आने और फिर पीछे हटने के बाद हम अब निकटता में थे, लेकिन फिर मैं धीरे धीरे फिर से पीछे हट गई और हाथों को फैलाकर घूमने लगी। जब मेरे नेत्र माता और श्री कृष्ण के बैठने की जगह पर टिके तो मैंने देखा कि सीता और श्री राम की छवियाँ उनके रूपों की जगह ले लेती हैं। एक और चक्कर और यह फिर से माता और श्री कृष्ण थे। मैं गोल घूम रही थी और हर बार मैंने देखा कि वे एक दिव्य जोड़ी से दूसरे में परिवर्तित हो रहे थे। अंत में ईशान ने मेरा हाथ पकड़ा और मेरी गतिविधियों को धीमा कर दिया जब तक कि हम फिर से पूरी तरह से समन्वय में नृत्य नहीं कर रहे थे। मेरा पैर उसके पैर के साथ, मेरे हाथ उसके हाथ में उलझे हुए। मैं ईशान की गतिविधियों की शक्ति और सूक्ष्मता से आश्चर्यचकित थी, जो पराजित कर रहा था किसी भी पुरुष को जिनके साथ मैंने नृत्य किया था, यहाँ तक कि उद्धव को भी। वह तेज था, अपने कदमों को मोड़ने में फुर्तीला, फिर भी नियंत्रित, अपने पैरों पर हल्का, शक्ति और लावण्य का एक सही संतुलन के साथ। बाहों में बाहें डालकर कुछ मिनटों तक नृत्य करने के बाद सीता धीरे धीरे फिर से पीछे हटती हैं और अपने हाथों को मुद्राओं की आकाशगंगा में सहजतापूर्वक हिलाती हुई वह अकेली धरती में समा जाती हैं। उनके नेत्र राम के प्रेम की खोज में होते हैं जब वह उनकी दृष्टि का समर्थन करते हैं। मित्रों, सुजाता के इस उत्कृष्ट उपहार के पश्चात श्री कृष्ण और माता ईशान और काशनी को क्या भेंट देते हैं, जानेंगे अगली कड़ी में। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।